गुड मॉर्निंग अब्रिवन एक और निया दिन एक और नहीं अनलिसिस डेट है आज का 25 अप सप्टेमबर आज मंडे है और यहां पर मार्केट ओपन हो चुका है है मार्केट ओपन होते ही थोरा बहुत यहां पर नगरिवीटिव मार्केट में सेलिंग हो रहा है।ि इसलिए यहां पर अभी मार्केट ने एक रिजेक्शन लिया ओके में भी थोड़ा बहुत मार्केट पैनिक ने इसके तरफ में भी जा सकता है तो स्टील अभी हम लोग वेट करेंगे मार्केट को अब लोग अब्ज़र्ब कीजिए ओके थैंक यू सो मच सो टाइम हो रहा है 9.22 यहां पे मार्केट ने जितना तेजी से फॉल किया ना उतना तेजी से रिकवर भी कर लिया है ना अब यहां पे सोचने वाली बात है कि यह जो एरिया है ना इस एरिया के आज पास मार्केट क्या डिसिजन प्लान करने वाला है क्योंकि यहां पे अगर को न मार्क आउट कर लेंगे जो हम लोगों का help करेगा यह एक support है ना तो इस support से previous में न market इस level से उपर गया हुआ है and जब market दुबारा से इस level पे आया ना तो क्या plan हुआ previous में देखेगा ध्यान से previous में इस level में decision plan हुआ बहुत जाद यह देखे आया इस level पे उपर जाने का try क हुए market में market को नीचे ला दिए नीचे लाने के बाद अब buyers दुबारा से market को उपर लेके जाने का try कर रहे है मतलब clearly हमें यह चीज इंडिकेट हो रहा है traders कि यह जो level है ना अगर इसके उपर में market एक बार चला गया तो as per our technical analysis उपर का थोड़ा बहुत move हमें देखने को मिल स को मानेंगे हम लोग ठीक है बाकी हम लोगों का उपर से Fibonacci retracement अगर आपको लेना है तो valid हाई है हम लोग के पास लेकिन अभी तक valid low नहीं है इसलिए हम लोग ले नहीं पाएंगे मुझे नहीं पता कि market यहाँ पे rejection लेके market कितना fall करेगा तो इसलिए अभी Fibonacci को हम लोग sell करने का try कर सकते हैं नीचे के तरफ में ठीक है sellers आ सकते हैं फिर market में अगर अभी हम लोग selling में जाएंगे मान लेते हैं तो हमें stop loss round यहां पर रखना पड़ेगा यह हम लोगों का stop loss होगा लेकिन market hit भी कर सकता है तो इसलिए proper setup opportunity मिलने दीजे market अभी weak zone में चला गया है जब तक मार्केट इस लेबल को उपर के सारे में आप रेकाउट दे कुछ positive shine ना दे तब तक हम लोग को planning करेंगो के वीडियो को लास्ट है आप लोग जरूर देखेगा थेंक्यू सो मच सो टाइम हो रहा है 930 दिखे उपर जाने में market कितना ज्यादा problem दिखा रहा है ठीक है अगर हम लोग चाहे तो यहां पर selling के trade में भी बैठ सकते हैं लेकिन यहां पर stop loss नहीं आएगा ठीक है यहां पर ज्यादा quantity में trade ले लेते हैं तो यह सब addiction कभी भी मत कीजेगा प्लीज हम लोग कर सकते हैं हमें पता है कि हम लोगों किस तरह के से manage करना है लेकिन beginners लोगों के लिए चीज नहीं है यहां पर clearly हम लोगों को indicate कर रहा मार्केट अगर आप देखेंगे न तो उपर में जरूर मार्केट में sellers मौझूद है जो मार्केट को sell कर रहे हैं ठीक है 19 600 का अगर हम लोग पुट में देखेंगे प्राइस कितना चल रहा है वन से मिनट उनीस छे सो यह मैंना आयो वैस 17 अप्ग्रेट करने पर न इतना मेर बक्स आ रहा है मेरा आइफोन में सिरियसली परिशान हो गया मैं ठीक है 19 600 का कॉल पुट करेंगे 85 84 का चल रहा हम लोगों को कितना लैक कर रहे है वेट करेंगे बेस्ट सेट अप हम लोगों को मिलने दीजे ने तो क्या होगा ना प्रीमियम वेगर डीके होगा फाल तुमे कर लेंगे हम लोग तो टाइम हो रहा है 942 हम लोगों किस लेवल के आसपास में आ चुका है यहां बैमार्केट डिसेजन प्लान कर सकता है अब देखे जो लोग भी सेलिंग का प्लान कर रहे थे ना कि हम लोग सेलिंग में जाएंगे अब उनके लिए यह प्राइस बहुत ठीक है पोजिसन बनाऊंगा ना तो आप लोगों को अभी देखने को मिलेगा कि मैंनेजिंग में किस तरह किसे कर रहा हूं लेकिन क्या है ना डिसेजन वाले एरे के आसपास से मार्केट बहुत जिदा टाइम भी हम लोगों को ले सकता है यहां पर सबसे पहले एक बात को ध्यार नखेगा कि मैंने यहां पर पोजिशन क्यों इनिशेट किया सबसे पहले बात कि अगर मार्केट उपर नहीं गया ना सपोज अगर मार्केट मान लेते उपर नहीं जा पाए क्या गैरेंटी के उपर जाएगा हम लोग ना यहां पर एक बाइंग अपॉर्चिन को गादा स्मार्ट है हम लोग यहां पे वेट कर रहें कि मार्केट उपर जाएगा कुछ मोशन क्रेट करेगा तो हम लोग यहां पर बाइंग का व्य कर बनाएंगे लेकन छी एक डिज cabinet वाला भी तो एडिया है underground 사실 अगर मार्केट इसानी और नहीं जा पाया क्योंकि live में अगर मैं trade नहीं लूँगा न तो आप लोगों को managing देखने को नहीं मिलने वाला है I hope यह जो selling का trade है आपने इस सीज को समझा होगा Market दीखे बहुत जादा smart है Market कभी नहीं चाहेगा कि आपके label तक market जाए और आप buying करें and market उपर चले जाए उससे पहली हो सकता market कुछ move कर दे इसलिए मैंने यहाँ पर trade को initiate किया that's right और कुछ नहीं वीडियो और आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को like जरू कर दीज़ेगा wait करेंगे देखतें किस तरीके से market behave करता है और किस तरीके से हम लोग अपना plan को change करते है हम लोग चाहे तो यहाँ पर target नहीं भी लगा सकते है market जितना नीचे आ सकता है हम लोगों का only asl ही रहेगा लेकिन logical जगा भी है नीचे में चली कोई दिकत नहीं है यह वैसे एक stupid type का लगता है किसरा आपको तो target ही नहीं लगा रहे है asl का wait कर रहे है चली कोई दिकत नहीं थोड़ा सो wait करते हैं देखते कैसा momentum आ रहा है अप rate करता हूँ मैं आप लोग को so time हो रहा है 10 बच के 4 मिनाड यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने कहा कि market सर बहुत ज़्यादा smart है market नहीं चाहेगा कि आपके setup पर जाए आप buy करें आपको market wait करवा देगा दिखाएगा देखो अब मैं fall करो अब मुझे यहाँ पर sell करो जैसे आप sell करेंगे वैसे market उपर जाए कि आपके sell को hit कर देगा अगर आप profit की बात करेंगे एक lot में तो एकदम भी profit नहीं है क्योंकि market ने यहाँ पर time भी बहुत जादा लिया ना तो इसका भी losses वेगर हम लोग को हुआ यहाँ पर एक और बात है कि यहाँ पर profit को भी हमें book करना बहुत जरूरी हो जाता है नहीं book करेंगे ना अगर हम लोग इस भाड़ों से में रहेंगे कि हाँ ट्रेलिंग एसल हम लोग कर रहे तो मैं आपको बता दू यह जो profit आपको दिख रहा है यह आपको नहीं दिखेगा हो सकता है यह मेरा एक lot है आपके पास यहां पर 500 quantity हो 1000 quantity हो एक lot में दिखाना पर रहे है मुझे क्योंकि मैं 150 days का जो trading series में ने लाया है न वह एक दो तीन चार पाँच ऐसा ही lot में लेने वालों बाकि जादा lot में लूँगा मैं अपने personal account में उसका वी वीडियो में आपके साथ share करने का try करूँगा तो यहां पर एक ऐसे label के आसपास में आच चुका है न मार्केट जहां पर में भी मार्केट का एक decision भी प्लान हो सकता है तो अभी हम लोग चाहे तो अपने trade को square off करके बाहर निकाल देते हैं फिर नए setup के लिए हम लोग यहां पर find out करेंगे ठीक है देखे मैं यहां पर trailing SL के तरफ में भी जा सकता था कि मेरा यहां पर trailing SL यह वाला है यह trailing SL होने के बाद अब market जितना नीची जाएगा उतना मैं profit लेता जाऊँगा लेकिन ऐसा होता नहीं हम लोग के पास है option buying अगर मेरे पास यही future का contract रहता ना या फिर कोई अगर stocks में particular stocks में अगर हम लोगी stable contract में काम करते ना तो इसमें दिक्कत नहीं आएगी पता यहां पर option buyers को दिक्कत क्या आती है trailing SL में मार्केट यहां पर वेट कर वाद है अगर बहुत नीचे जाएगा अथरा बहुत फिर ऊपर नीचे तो profit एक तम बहुत कम चलना start होगा अगर premium नहीं भढ़ा तो अगर जल्दी से premium बढ़ने लग गया ना तो बहुत ज्यादा फिर आप मुनाफ़ा कमा सकते हैं हो सकते हैं मार्केट अभी बहुत ज्यदा मार्केट नहीं जाना चाहिएगा उससे पहली मार्केट नीचे आ जाएगा जाएगा जैसा कि यहाँ पे हुआ इसलिए मैंने यह एक लौट का मतलब आफटनून का ट्रेड वह हो जाएगा फिर और मैं आफटनून का ट्रेड में लेता नहीं हूँ ठीक है आज का वीडियो हम लोग यहीं पेंट कर देंगे अगर आप लोगों को इस सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं मिलते एक नेक्स्ट निव एजुक कर देंग रिंग झाल झाल झाल